वेलकम व्यूअर्स, और बात करूंगा future group deal के बारे में। और दोस्तों जो मैंने इसमें मेंशन किया है उसका ईच एंड एवरी पॉइंट आप लोगों को मैं क्लियर करूंगा कि मेरे इसके पीछे जो लिखा है उसके पर्टिकुलर रीज़न क्या है। मैं आप लोगों को पता है कभी भी ब्रेकिंग न्यूज़, तूफानी न्यूज़, ये हो गया विस्फोटक खबर, ये सब का वीडियो नहीं बनाता हूँ। जो मेरा बेस्ट सटीक एनालिसिस होता है वही मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। चाहे वीडियो नंबर ऑफ़ वीडियो कम होते हैं, बट जब मेरे पास कोई जानकारी होती तभी वीडियो बनाता हूँ। डेली वीडियो बनाना बिना इन्फॉर्मेशन, बिना नॉलेज के मैं नहीं बनाता हूँ। सो फटाफट वीडियो शुरू करते हैं। जो लोग नए हैं उनसे यही कहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ऐसी सटीक विश्लेषण के लिए। और दोस्तों शुरू करने से सबसे पहले Disclaimer, क्योंकि ये educational purpose video है, इसमें बाय सेल होल्ड के लिए कोई रिकमेंडेशन नहीं है। इसके अंदर मैं अपना व्यू आप लोगों के नॉलेज educational purpose के लिए शेयर कर रहा हूँ। सबसे दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले सबसे पहला पॉइंट, सारे स्टॉक ने पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। और इसका एक मतलब है जो मैंने लास्ट एनालिसिस करा था कि ये पॉजिटिव खबर है future group के लिए और बहुत मजबूत है, तो मार्केट ने भी मजबूती दिखाई है। सारे स्टॉक हमें ग्रीन जोन में क्लोज होते हुए दिखे हैं। इस बात में दोस्तों लाइक दबा देना, थोड़ा उससे प्रोत्साहन मिलता है, नथिंग एल्स। मैं अभी भी बोल रहा हूँ दोस्तों, बार बार बोल रहा हूँ आपसे, इसका प्राइस बैंड बीस परसेंट का है। जैसी डील में क्लियरेंस की न्यूज आएगी ये बीस परसेंट भागेगा, फिर आप लोग देखते रह जाओगे। सो बिल्कुल चौकन्ना रहिए, बेल आइकन दबा के रखिए, कुछ भी आएगा। अगर आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल में नहीं हैं तो मैं लिंक इसके अंदर शेयर कर रहा हूं, उसको ज्वाइन करके रखिए। कुछ भी आएगा, मैं इमीडिएट वीडियो नहीं बना पाऊंगा तो उसके अंदर आप लोग के साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा। आज भी अच्छी खासी क्लोजिंग दी है, इक्यावन रुपये पिचहत्तर पैसे का क्लोजिंग दी है। लगभग इसने पचपन रुपये का हाई लगा दिया था दोस्तों, जो बहुत बड़ी बात है। सो आगे देखते हैं फटाफट क्या अपडेट है। और जैसे कि मैंने थंबनेल में मेंशन करा दोस्तों, ईच एंड एवरी पॉइंट का आपको आंसर दूंगा। तो दोस्तों 53 लाख से ऊपर के वॉल्यूम बढ़े हैं इसके अंदर और 23% की डिलीवरी है। और अगर आप इस वॉल्यूम को कंपेयर करते हो वीकली डेटा से, मैं वो भी दिखाता हूँ आपको, एक मिनट, क्योंकि तभी चीज़ें क्लियर हो पाएंगी। आप ये देखिए पूरे वीक का डेटा है दोस्तों। मैं एनालिसिस करता हूँ, कोशिश करता हूँ जड़ तक जाने की, तह तक जाने की, तभी कुछ वीडियो बनाता हूँ। आप देखिए वीकली वीडियो पूरा डेटा है और वॉल्यूम दोस्तों जस्ट डबल से भी ऊपर दिख रहे हैं मुझे। आप लोग एक बार रीचेक कर लेना, यहाँ पर मेंशन है आप लोग के सामने। आप देखिए नंबर ऑफ़ ट्रेड्स भी दोस्तों लगभग तीन गुना के लगभग हो गई हैं, ढाई गुना। तो मीन्स जो न्यूज़ मैंने आप लोगों के साथ शेयर की थी, लास्ट एनालिसिस शेयर किए थे दोनों वीडियो में कि ये पॉजिटिव है, Future Group के बिल्कुल पॉजिटिव स्टॉक ने रिएक्ट भी किया है अकॉर्डिंगली, वॉल्यूम ने भी रिएक्ट किया है दोस्तों। सो एक पॉइंट यहाँ पर क्लियर होता है थंबनेल का, वॉल्यूम वाला बहुत अच्छी खासी बढ़त देखने को मिली है वॉल्यूम के अंदर।
सेकंड पार्ट पे चलते हैं दोस्तों। 28 नवंबर का पत्राचार है, Future Retail का ऑफिशियल कम्युनिकेशन है, ऑफिशियल अनाउंसमेंट है एनएससी बीएसई के साथ। उनके उसके अंदर इन्होंने बहुत सारे पॉइंट कह सकते हो, लगभग 14 पॉइंट बताए हैं एनएससी बीएसई के साथ, जिसमें कि मेजरली आप लोग देख सकते हो यहाँ पर सारे मेंशन हैं। यहाँ पर बताया गया है कि फ्यूचर कूपन ने जो बताया है, कंप्लेंट करी है मार्च 21 में, उसके ऊपर इनको शो केस नोटिस भी आया है ड्यूरिंग दिस पीरियड। और दिल्ली हाई कोर्ट ने <clears throat> सोलह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को एक पिटीशन भी दाखिल हुई है बाय सी ए आई टी, जिसमें बताया गया है कि दो वीक के अंदर इस मैटर को क्लोज करिए। थर्ड पॉइंट में दोस्तों बताया गया है 19 नवंबर 2021 को सीसीआई ने एफसीएल को बोला है कि अपना रिटर्न सबमिशन दीजिए 21 नवंबर को, अमेजन को बोला है 23 नवंबर को दीजिए। और एफसीएल ने बताया गया है कि प्रॉम्प्टली जो भी डायरेक्शन मिली है उसका पालन किया है। 21 तारीख को उन्होंने अपना सबमिशन दिया है, कॉपी शेयर की है। और ये भी मेंशन है दोस्तों, अमेजन ने 24 तारीख तक कोई फाइलिंग नहीं करी है। और अमेजन की तरफ से ये भी लिखा गया है कि भैया जो 24 नवंबर को हेयरिंग हो रही है उसको स्टॉप कराने की बात भी की जा रही है इसके अंदर। सातवें पॉइंट में ये मेंशन है दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट के अंदर अमेजन ने अप्लीकेशन लगाई है पर्टिकुलर दो वीक वाले पॉइंट को लेके। आठ वाले पॉइंट में दोस्तों मेंशन है सीसीआई ने जो इसका टाइमलाइन थी उसको रिफ्यूज करने के लिए मना कर दिया है। नाइन्थ पॉइंट में अमेजन ने ये बोला है दोस्तों कि जो <clears throat> हेयरिंग वगैरह हो रही है उसको स्टे की बात की जा रही है। दसवें पॉइंट में ये बोला कि अमेजन को सफिशिएंट टाइम नहीं मिल पाया एज पर द अमेजन. ग्यारहवें पॉइंट में सीसीआई की तरफ से बोला गया है कि भैया आप लोग अगर ओरल सबमिशन करना चाहते हो तो कर सकते हो, पोस्टपोन्ड वाले की संभावना नहीं है इसके अंदर। बारहवें पॉइंट में Future Retail ने बोला दोस्तों कि जो अमेजन को बोला गया था सीसीआई ने उसका वो पालन नहीं कर रहा है और कह सकते हो कि डिसरिगार्ड कर रहा है इस मैटर को। थर्टी नंबर पॉइंट बोला है Future Retail ने कि भैया जो एरोगेंस दिखा रहा है अमेजन उस पर सीसीआई एक्शन ले सकते ले, ऐसा लगता है उनको, उनको बिलीव है इस मैटर में। और फोर्टी नंबर पॉइंट में दो भी इस मैटर की डिटेल थी फ्यूचर कूपन ने ऑलरेडी सीसीआई को बताई हुई है। तो दोस्तों ये पूरी राम कहानी कह सकते हो, पूरी इसके अंदर डिस्क्लोज करिए Future Retail के ऑफिशियल अनाउंसमेंट के अंदर। आप लोग लेटर को पूरा पढ़ लेना, समझ लेना, जो भी है जो बेस्ट था हिंदी में मैंने कोशिश करी इसको ट्रांसलेट करने की फटाफट।
सो सीधे पॉइंट पे आऊँगा दोस्तों। देखिए, एक तो मैंने आपको वॉल्यूम का पॉइंट बता दिया, एक मैंने न्यूज़ बता दी। अब बड़ा पॉइंट रहता है दोस्तों, न्यूज़ भी है, रिटेलर को सुप्रीम झटका कैसे लगा वो देखते हैं। फिर फोर्थ पॉइंट में आऊँगा क्या है probability. तो वीडियो थोड़ा सा लंबा है, लेकिन यार आप फंसे हुए हो तो समझो चीज़ों को, तभी जाके कुछ नॉलेज बढ़ेगा, तभी जाके आप कुछ सही डायरेक्शन की ओर काम काज कर पाओगे, ठीक है। वीडियो भगा के और न्यूज़ सिर्फ देखना, वो दोस्तों उससे आप लोग नुकसान ही कर रहे हो। अभी तक किसका भी वीडियो भी देख रहे हो मुझे नहीं पता, पर नुकसान ही करोगे। जो दोस्तों सुप्रीम झटका वाली बात की थी, इसके अंदर देखो साफ साफ लिखा है, सुप्रीम कोर्ट ने टू मोर वीक का टाइम अलाउ कर दिया है अमेजन को सीसीआई का जो केस चल रहा था फ्यूचर कूपन डील के ऊपर। तो मेरे हिसाब से जो ऑलरेडी दो वीक का टाइम था उसके ऊपर दो वीक और मिल रहे हैं इनको, अमेजन को अपना रिस्पॉन्स, अपना जो भी रिप्लाई या कुछ भी जो फीडबैक है वो शेयर करने के लिए। तो मेरे हिसाब से ये रिटेलर को थोड़ा सा झटका है सुप्रीम वाला, क्योंकि सबकी एक्सपेक्टेशन थी कि दो वीक के अंदर फैसला आ जाएगा, बट अब ये टाइमलाइन थोड़ा बढ़ गई है, जो एक मुझे लगता है कि ये अच्छी न्यूज़ नहीं है एज एन रिटेल इन्वेस्टर के लिए। सो, मुझे तो यही समझ में आ रहा है अच्छी न्यूज़ नहीं है, आप लोगों को भी यही समझ में आ रहा है दोस्तों। तो लाइक भी दबा देना, कमेंट में बताना यार मैं जो बता रहा हूँ वो सही है लग रहा है या कुछ और आपकी एक्सपेक्टेशन है, तो ये कुछ और इंक्वायरी है, कुछ और क्वेश्चन है, तो भाई डिस्कस करके ही कह सकते हो, बात करके ही बात बनती है। तो वही मैं कह रहा हूँ, मैं ऐसा नहीं कह रहा कि मैं बहुत बड़ा एक्सपर्ट हूँ, बट जो मेरा व्यू है मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। और ज़्यादातर मेरा व्यू दोस्तों जहाँ तक मैंने काउंट किया है मोस्ट ऑफ टाइम सही निकला है, क्योंकि मैं ऐसे फालतू व्यू शेयर ही नहीं करता हूँ। अब सिंपल दोस्तों, जो मैंने एक पॉइंट और मेंशन किया है, क्या है probability, तो मैं अपना व्यू बताता हूँ आप लोगों को, बिल्कुल आप ध्यानपूर्वक सुनिए। पहली probability दोस्तों यह है कि भैया अगर फ्यूचर कूपन वाली डील के अंदर अमेजन ने कुछ तथ्य छुपाए हैं, सिंपल सी बात है, अगर कुछ हाइड वाला मामला है, at the time of deal कुछ तथ्य शेयर नहीं करे हैं, तो भैया जो अप्रूवल देता है उसके पास ये राइट्स भी होते हैं कि वो अप्रूवल रिवॉक कर ले। तो मेरे हिसाब से इसमें कुछ समझने की ज़रूरत नहीं है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट देखो, अमेजन का जो स्टैंड मुझे दिख रहा है, ये दोस्तों मेरा पर्सनल व्यू है, आप लोग समझ, वो बस ये चाह रहा है कि ये मैटर और कितना लंबा स्ट्रेच हो जाए, कितना खिंच जाए, यही मैं देख रहा हूँ जो भी मैंने अभी तक देखा है, ठीक है। मीन्स लंबा खींचने वाला मैटर है और वो ऑलरेडी एक साल से ऊपर खींच चुके हैं, ठीक है। थर्ड पॉइंट जो सेक की तरफ से दोस्तों, सेक की तरफ से भी कुछ नहीं पता कि कब वहाँ से कुछ ऑर्डर वगैरह, कुछ पास वगैरह हो जाए तो एक वो सरप्राइजिंग एलिमेंट हो सकता है। तो आप लोगों को बहुत सतर्क रहना है, ठीक है, कि वहाँ से कुछ ऑर्डर पास हो जाए, ये सब होने से पहले तो बहुत बड़ा एक झटका हो जाएगा। तो आप लोगों को सतर्क रहना है। और कुछ कह रहे थे कि फ्रेश एंट्री ली जा सकती है या नहीं ली जा सकती है, उनको भी मैं क्लियर कर दूं। दोस्तों मेरा तो ये व्यू है, जिसके अंदर लीगल मैटर, लीगल बैटल चल रहा होता है, उस स्टॉक से दूर रहना चाहिए। ऑलरेडी मार्केट जो है करेक्शन मोड में है, तो बहुत सारे स्टॉक अच्छे खासे रेट में मिल रहे हैं, तो उनकी तरफ स्विच होना चाहिए, ठीक है। जो ऑलरेडी इसके अंदर अटके हुए हैं, फंसे हुए हैं, तो मेरे हिसाब से 40 से 45 का लेवल एक एवरेज करने का लेवल होना चाहिए। और अगर ये पॉजिटिव जाएगा तो जाहिर सी बात है जो भी लॉस है वो रिकवर ज़रूर कर देगा। Future Retail के शेयर इतना उनके अंदर है, बट अगर डील नहीं होती है तो फिर दोस्तों उनको एक दो साल का लंबा इंतज़ार करना पड़ेगा। अगर 100 में से 10% चांस है डील नहीं होती है तो, ठीक है। एक क्वेश्चन ये भी आ रहा था, अगर सीसीआई रिवोक कर देता है तो फिर अमेजन सुप्रीम कोर्ट में चले जाएगा। दोस्तों देखो, उसके बाद वो कहीं भी जाता रहे, उसका लेन देन तब तक ही है फ्यूचर कूपन्स के साथ जब तक उसकी इन्वेस्टमेंट है और उसके ऊपर अप्रूवल है, जो मुझे लगता है दोस्तों। आप लोगों का व्यू अलग हो सकता है, थिंकिंग अलग हो सकती है, बस मुझे इतना पता है कि वो तभी इस कंपनी के बारे में बोल सकता है या बता सकता है जब तक वो उस कंपनी का पार्ट है, ठीक है। अगर उस पार्ट का हिस्सा ही नहीं रहता है, वो वो इन्वेस्टमेंट ही रिवॉक हो जाती है, अप्रूवल उसका, तो फिर वो क्यों बोलेगा किसी मैटर के बारे में? फिर तो उसका कोई आ, कह सकते हो आ, हक ही नहीं बनता ना उस मैटर के बारे में बोलने का, जो मेरा व्यू है दोस्तों। सो मेरे हिसाब से अगर सी सी आई रिवॉक करता है तो सबसे बड़ा पॉजिटिव यही होने वाला है Future Group के स्टॉक्स के लिए। और अगर ये नहीं होता है तो दोस्तों फिर और लेंथी ये मैटर जाने वाला है। सो होप आप लोगों को बात समझ में आई होगी। समझ में आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और जिन्होंने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं करा है उनसे मैं यही बोलूँगा ज्वाइन करके रखिए। ऑप्शन ट्रेडिंग के भी मैं सिग्नल उसके अंदर लगातार शेयर कर रहा हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। बाय बाय।